आज हम बनाएँगे cheesy stuff pull apart garlic bread, जो कि बहुत जल्द बन जाती है। इसके लिए मैंने एक बाउल में एक प्याज लिया था मीडियम साइज़ का, जिसको मैंने बारीक काट लिया। एक टमाटर लिया था, जिसके मैंने बीज निकाल दिए थे और उसे भी बारीक काट लिया था। और एक शिमला मिर्च ली थी छोटी, जिसको मैंने बारीक काट लिया था। सारे वेजिटेबल्स मैंने बारीक काट लिए थे। इसके बाद मैंने इसमें उबली हुई मकई डाली थी वन फोर्थ कप, यानी एक चौथाई कप मैंने इसमें उबली हुई मकई डाली है, कोन। आप इसमें अपने पसंद की सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, जैसे गाजर भी बारीक काट कर आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और आधी छोटी चम्मच ओरेगेनो डाले हैं और नमक मैंने इसमें स्वाद अनुसार डाला है और फिर उसे अच्छे से मिक्स कर दिया। वेजिटेबल सारे अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। चिली फ्लेक्स आप कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसमें चीज़ डाला है। ये मोज़रेला चीज़ है, ये मैंने 200 ग्राम जितना लिया था। आपके पास जो भी चीज़ हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। चीज़ भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब आप सारे वेजिटेबल्स और चीज़ को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ये बहुत ही जल्द और आसानी से बन जाने वाली रेसिपी है, इसलिए आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये स्टफिंग हमारा तैयार है। अब मैं इसे साइड में रख रही हूँ। अब मैंने कटोरी में चार बड़े चम्मच बटर लिया है और एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें लहसुन का पेस्ट डाला है। लहसुन मैंने अच्छे से क्रश कर लिया था और एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें हरा धनिया डाला है और उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। बटर रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। ये मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच ओरेगेनो डाला है और आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है। चिली फ्लेक्स और ओरेगेनो आप आपके हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं स्वाद अनुसार। अब मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसे साइड में रख रही हूँ। ये मैंने दो बर्गर बन लिए हैं और इसे मैं चाकू की सहायता से इस तरीके से काट रही हूँ। इसे आपको पूरा नीचे तक नहीं काटना है, इसे थोड़ा सा नीचे के हिस्से में कट को छोड़ देना है, यानी कि पूरा आपको ब्रेड को नीचे तक नहीं काटना है। ये देखिए, ये मैं आपको बता रही हूँ कि मैंने पूरा नीचे तक इसे नहीं काटा है। आप आपके हिसाब से इसको जितना चाहे उतने क्वांटिटी में काट सकते हैं, यानी दो पीस में भी आप इसे काट सकते हैं। मैंने इसमें थोड़े ज़्यादा लिए हैं क्योंकि मेरा बन थोड़ा बड़ा है। ये देखिए, ये इस तरीके से कट होना चाहिए, पूरा अलग नहीं होना चाहिए। ये मैं दूसरा भी इसी तरीके से काट के आपको बता रही हूँ। बन काटते हुए आप पूर चक्कू को पूरा नीचे तक मत ले जाइएगा, थोड़ा सा गैप रखिएगा इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से बन को काटना है आपको।
ये देखिए, ये हमने जो बटर गार्लिक पेस्ट बनाया था, उसे हम ये ब्रेड में इस तरीके से चम्मच की सहायता से चारों तरफ़ हर कोने में आपको लगाना है। मैंने ये चम्मच की सहायता से लगाया है। अगर आप चाहें तो ब्रश की सहायता से भी इसको आप लगा सकते हैं, पर आपको इसे बटर को, गार्लिक बटर को आपको ब्रेड के हर कोने में अच्छे से लगाना है इस तरीके से। गार्लिक बटर आप अच्छे से लगाइएगा ब्रेड के चारों तरफ़ तो ही आपको
टेस्ट आएगा गार्लिक बटर का।
गार्लिक बटर हमारा लग गया है अच्छे से ब्रेड में चारों तरफ़। अब जो हमने स्टफिंग बनाई थी उसे मैं अच्छे से एक बार पहले मिक्स कर दूँगी। उसके बाद मैं उसे इस ब्रेड में चारों तरफ़ अच्छे से इस तरीके से स्टफ़ करूँगी। ब्रेड में आपको स्टफिंग को अच्छे से नीचे तक स्टफिंग करनी है। इसे अच्छे से डालिएगा ताकि आपको हर बाइट में गार्लिक बटर और स्टफिंग का टेस्ट आए। इसलिए आपको स्टफिंग डालते हुए ज़रा भी कमी नहीं करनी है। आपको स्टफिंग अच्छे से ब्रेड के हर कोने में, यानी जो कट्स हमने किए थे, उसमें सब में आपको अच्छे से स्टफिंग को भरना है। नीचे तक अच्छे से भरिएगा स्टफिंग को तो ही आपको टेस्ट आएगा स्टफिंग का और गार्लिक बटर का। ये देखिए, इस तरीके से आपको ब्रेड के हर कोने में जो कट्स हमने किए थे, उसमें आपको इस तरीके से स्टफिंग भर देनी है। ये देखिए, मैंने स्टफिंग पूरे अच्छे से भर दी है बन में और ऊपर से मैंने हल्का सा हरा धनिया डाला है क्योंकि मुझे ये अच्छा लगता है इसलिए। अगर आप चाहें तो डालिएगा, वरना कोई बात नहीं। ये देखिए, ये हमारा बन एकदम तैयार है। अब मैंने एक कढ़ाई ली थी, नॉनस्टिक कढ़ाई है ये मेरी। इसे मैंने हल्का गरम किया है लो फ्लेम पे एकदम और उसमें मैंने बटर लगा दिया है नीचे। अब मैं ये बन इसमें रख रही हूँ, जो मैंने स्टफिंग किया था वो बन मैं इसमें रख रही हूँ और उसे ढक कर तब तक पकाऊँगी एकदम लो फ्लेम पे जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। और ये देखिए, ये मैंने बाकी के तीन बन भी बनाकर तैयार कर लिए हैं।
ये देखिए, ये चीज़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसे अब मैं आपको सर्व करके बताती हूँ और बाकी के बर्न्स भी मैं इस तरीके से बनाकर तैयार कर लूँगी। ये मैंने बटर फिर से लगाया है और ये मैं दूसरा बन जो मैंने बनाकर रखा था उसे भी मैं इस तरीके से ढककर तब तक पकाऊँगी जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। Cheesy stuff pull apart garlic bread बनकर एकदम तैयार है। ये देखिए, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और ये दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।